नाभिकीय भौतिकी में आज का हमारा जो अध्ययन बिंदु है वो नाभिकीय अभिक्रियाएं, nuclear reaction nuclear reaction क्या होते हैं, इनके बारे में हम इस वीडियो लेक्चर में अध्ययन करेंगे। तो जब किसी लक्ष्य नाभिक पर तीव्रगामी नाभिकीय कणों की टक्कर कराई जाती है, अर्थात जैसे अल्फा कण, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, तो इस टक्कर के परिणाम स्वरूप लक्ष्य नाभिक की संरचना, ऊर्जा आदि में परिवर्तन हो जाता है। अतः दो नाभिकों या नाभिक व मूलभूत कणों के मध्य इस प्रकार की अंतःक्रिया नाभिकीय अभिक्रिया कहलाती है। जैसे उदाहरण की बात करें, जैसे एक्स कोई लक्ष्य नाभिक है जिस पर तीव्रगामी कण ए की टक्कर कराई जाती है, ए कोई हल्का पार्टिकल है उसकी टक्कर कराई जाती है। इस प्रक्रिया में वाई तथा बी अभिक्रिया उत्पाद हैं। सामान्यतः वाई भारी उत्पाद कण है जिसे डॉटर न्यूक्लियाई बोलते हैं तथा बी हल्का कण होता है। तो इस प्रारूपिक रिएक्शन को हम लिखें तो ए प्लस एक्स रिएक्शन के फलस्वरूप वाई प्लस बी। इसको शॉर्टकट में या संक्षिप्त रूप में लिखने का जो तरीका है वो होता है एक्स कोष्टक ए कोमा बी वाई लिखते हैं, यानी एक्स लक्ष्य नाभिक है, ए की टक्कर कराई जाती है, परिणाम स्वरूप वाई डॉटर न्यूक्लियाई है और बी भी साथ उत्पन्न होता है। जैसे उदाहरण की बात करें तो अल्फा कण टू एच ई फोर की जब सेवन नाइट्रोजन फोर्टीन पे टक्कर कराई जाती है तो एट ओ सेवनटीन ऑक्सीजन सत्रह बनता है, प्लस में एक प्रोटॉन वन एच वन भी उत्सर्जित होता है। तो इसको यदि शॉर्ट में लिखेंगे तो seven N fourteen two H E four one H one oxygen सत्रह, two H E four alpha कण होता है, वन एच वन प्रोटॉन होता है, तो इसे हम seven nitrogen fourteen alpha proton eight O seventeen भी लिख सकते हैं। इसी प्रकार जो न्यूट्रॉन खोज अभिक्रिया है कि जब बेरिलियम नाइन नाभिक पर अल्फा कण की बम्बार्डमेंट करवाई गई थी तो कार्बन बारह बना था और एक न्यूट्रॉन उत्सर्जित हुआ था। वह जो प्रारूपिक अभिक्रिया है वो ये है two H E four plus four beryllium nine six carbon twelve plus neutron zero N one. यदि इसको शॉर्ट में लिखेंगे तो four B E nine alpha comma N six carbon twelve लिखा जाएगा। इसी प्रकार यदि थ्री लिथियम सेवन पर प्रोटॉन की टक्कर कराई जाती है वन एच वन की, तो two H E four plus two H E four यानी दो अल्फा कण प्राप्त होते हैं। ये जो अभिक्रिया है वो कण त्वरित्र के द्वारा प्राप्त पहली अभिक्रिया थी। पार्टिकल एक्सेलरेटेड के द्वारा जो रिएक्शन उत्पाद बने थे वो पहली जो अभिक्रिया थी वो अभिक्रिया ये है। शॉर्ट में इसको यदि लिखेंगे तो three lithium seven proton alpha, proton bombardment particle है, अल्फा इस अल्फा के साथ उत्सर्जित होने वाला पार्टिकल है। अब यदि नाभिकीय अभिक्रियाओं के प्रकार की बात करें तो नाभिकीय अभिक्रियाएं कई प्रकार की होती हैं। जैसे प्रथम अभिक्रिया की बात करें, प्रथम प्रकार की बात करें तो अभिक्रिया क्रियाविधि के आधार पर आधारित अभिक्रिया, यानी कि अभिक्रिया की क्रियाविधि क्या होती है इस पर आधारित अभिक्रियाएं हैं। सेकंड है प्रक्षेप के द्रव्यमान पर आधारित अभिक्रियाएं क्या होंगी। तो इन दोनों तरीकों में से जो पहला है कि अभिक्रिया क्रियाविधि के आधार पर अभिक्रियाओं को किन किन अभिक्रियाओं के प्रकार में वर्गीकृत किया जा सकता है, तो उनमें से पहली है प्रकीर्णन अभिक्रियाएं, स्कैटरिंग रिएक्शन। तो वे अभिक्रियाएं जिनमें आपतित और उत्सर्जित कण समान होते हैं, यानी कि जो कण टारगेट न्यूक्लियाई पर इंसिडेंट हुआ है वही उत्सर्जित भी होता है तथा एक्स और वाई भी समान होते हैं, अर्थात डॉटर न्यूक्लियाई पेरेंटल न्यूक्लियाई एक ही होते हैं। तो ये अभिक्रिया प्रकीर्णन अभिक्रिया कहलाती है। प्रकीर्णन अभिक्रिया भी दो प्रकार की होती है। इनमें से पहली है प्रत्यास्थ प्रकीर्णन, इलास्टिक स्कैटरिंग। तो प्रत्यास्थ प्रकीर्णन एक ऐसी नाभिकीय अभिक्रिया है जिसमें पूरे निकाय की कुल गतिज ऊर्जा संरक्षित रहती है, अर्थात अभिक्रिया के दौरान यदि कुल गतिज ऊर्जा संरक्षित रहती है तो वह जो अभिक्रिया है वो प्रत्यास्थ प्रकीर्णन अभिक्रिया होती है। जैसे उदाहरण की बात करें तो यदि 79 गोल्ड 197 पर अल्फा कण का बम्बार्डमेंट करवाया जाता है तो प्रोडक्ट उत्पाद नाभिक भी वही होते हैं और अल्फा कण ही उत्सर्जित होता है। तो ये एक प्रत्यास्थ प्रकीर्णन अभिक्रिया का उदाहरण है, यानी 79 A U one ninety seven alpha comma alpha 79 A U one ninety seven. दूसरे प्रकार की जो अभिक्रियाएं हैं वो अप्रत्यास्थ प्रकीर्णन अभिक्रियाएं होती हैं, इनइलास्टिक स्कैटरिंग रिएक्शन। इसमें आपतित प्रक्षेप्य कण लक्ष्य नाभिक को अपनी कुछ गतिज ऊर्जा स्थानांतरित कर देता है, यानी कि जो आपतित प्रक्षेप्य कण है उसकी गतिज ऊर्जा कम हो जाती है और जो ऊर्जा में कमी हुई वह वो लक्ष्य नाभिक को देता है। इस गतिज ऊर्जा स्थानांतरण से लक्ष्य नाभिक उच्च ऊर्जा अवस्था में उत्तेजित हो जाता है तथा सामान्यतः एक गामा फोटोन का उत्सर्जन कर मूल अवस्था में आता है। तो इस प्रकार की जो अभिक्रिया होंगी वो अप्रत्यास्थ प्रकीर्णन अभिक्रिया होंगी। अप्रत्यास्थ प्रकीर्णन अभिक्रिया में गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं रहती है। जैसे उदाहरण की बात करें तो आयरन 56 पर यदि अल्फा पार्टिकल की टक्कर कराई जाती है तो आयरन 56 है वो एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है, यहाँ हमने स्टार लगाया है, प्लस अल्फा पार्टिकल निकल जाता है, लेकिन इसकी ऊर्जा इंसिडेंट अल्फा पार्टिकल से कम होती है। अब ये जो आयरन 56 एक्साइटेड स्टेट में है ये गामा फोटोन का उत्सर्जन करके अपनी मूल अवस्था ग्राउंड स्टेट में आ जाता है। अगले प्रकार की अभिक्रिया क्रियाविधि पर आधारित जो अभिक्रिया है वो है विकिरणी प्रग्रहण। तो ऐसी नाभिकीय अभिक्रियाओं में लक्ष्य नाभिक आपतित प्रक्षेप्य कण का अभिग्रहण कर लेता है, यानी कि न्यूक्लियस में वो आपतित प्रक्षेप्य कण है वो समा जाता है और उच्च ऊर्जा अवस्था वाले नए नाभिक का निर्माण करता है जो गामा फोटोन का उत्सर्जन कर अपनी मूल अवस्था में आ जाता है। अभिक्रिया की प्रायिकता महत्वपूर्ण रूप से आपतित प्रक्षेप्य कणों की ऊर्जाओं पर निर्भर करती है, अर्थात आपतित प्रक्षेप्य कण कितनी ऊर्जा का है, यदि पर्याप्त ऊर्जा का है तो विकिरणी प्रग्रहण होगा, वरना प्रकीर्णन अभिक्रिया होंगी। तो एक उदाहरण की बात करें तो अल्फा पार्टिकल यदि सिक्स कार्बन ट्वेल्व पर इंसिडेंट किया जाता है, पर्याप्त ऊर्जा का है, <clears throat> तो एट ओ सिक्सटीन ऑक्सीजन सोलह का निर्माण होता है और यहाँ पर स्टार लगाया गया है, यानी कि ये उच्च ऊर्जा अवस्था में है। तो ये किसी गामा फोटोन का उत्सर्जन करके ऑक्सीजन सिक्सटीन अपनी मूल अवस्था में आ जाता है। तीसरे प्रकार की जो अभिक्रियाएं हैं वो हैं यौगिक नाभिकीय अभिक्रियाएं। इस प्रकार की नाभिकीय अभिक्रियाओं में आपतित प्रक्षेप्य कण अपनी समस्त ऊर्जा लक्ष्य नाभिक को देकर और उसके साथ मिलकर एक नए नाभिक, जिसे यौगिक नाभिक कहते हैं, का निर्माण करता है। ये यौगिक नाभिक सामान्यतः अत्यधिक उत्तेजित अवस्था में और अस्थायी प्रकृति का होता है, जिसका जीवन काल अति न्यून टेन की पावर माइनस फोर्टीन से माइनस फिफ्टीन सेकेंड का होता है। यौगिक नाभिक का विखंडन सामान्यतः एक या अधिक हल्के कणों और उत्पाद नाभिक के रूप में होता है। अपेक्षाकृत कम ऊर्जा के प्रक्षेपों के लिए यौगिक नाभिक का मॉडल नाभिकीय अभिक्रियाओं को समझाने में बहुत सफल रहा है। जैसे उदाहरण के लिए बात करें तो बेरिलियम नाइन पर टू एच फोर इंसिडेंट होता है, आपतित होता है तो सिक्स कार्बन थर्टीन बनता है। ये जो सिक्स कार्बन थर्टीन है, एक न्यूट्रॉन का उत्सर्जन करता है और छः कार्बन बारह की उत्तेजित अवस्था में जाता है। सिक्स कार्बन ट्वेल्व है जो एक्साइटेड स्टेट में है, वो गामा फोटोन का उत्सर्जन करके अपनी मूल अवस्था में आ जाता है। इसी प्रकार यदि एल्यूमिनियम ट्वेंटी सेवन पर अल्फा पार्टिकल की रिएक्शन का अध्ययन करें तो पंद्रह फास्फोरस थर्टी वन एक्साइटेड अवस्था में बनता है। अब ये पंद्रह फास्फोरस थर्टी प्लस एक न्यूट्रॉन का उत्सर्जन करके अपनी मूल अवस्था में आ जाता है। अगले प्रकार की जो रिएक्शन है वो है फोटो विघटन। इस प्रकार की अभिक्रिया में लक्ष्य नाभिक उच्च ऊर्जा के गामा फोटोन, गामा किरण फोटोनों का अवशोषण करता है और एक या अधिक कणों का उत्सर्जन करता है। अर्थात विद्युत चुम्बकीय तरंगों यानी कि गामा फोटोनों का उत्सर्जन करके विघटित होने की जो घटना है वो फोटो विघटन कहलाती है। जैसे ड्यूटीरियम है वो गामा पार्टिकल का अवशोषण करता है और एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन में उत्सर्जित हो जाता है। अगले प्रकार की जो रिएक्शन है वो है प्रत्यक्ष अभिक्रियाएं, डायरेक्ट रिएक्शन। ऐसी अभिक्रियाओं में लक्ष्य नाभिक और प्रक्षेप्य कण के बीच न्यूक्लियॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन का आदान प्रदान होता है।
ऐसी नाभिकीय अभिक्रियाओं को अंतरण अभिक्रियाएं भी कहते हैं। ये दो प्रकार की होती हैं, अंश ग्रहण अभिक्रिया और दूसरी है अंशहरण, यानी एक में तो कुछ पार्टिकल रख लिया जाता है और एक में उत्सर्जित कर दिया जाता है। तो पहली अभिक्रिया है अंश ग्रहण अभिक्रिया। ऐसी प्रत्यक्ष अभिक्रियाओं में तीव्रगामी प्रक्षेपक कण लक्ष्य नाभिक से अंतःक्रिया के दौरान लक्ष्य नाभिक के एक या एक से अधिक न्यूक्लियनों का ग्रहण करते हुए निकल जाता है। यानी कि जो टारगेट न्यूक्लियाई पे जो इंसिडेंट प्रोजेक्टाइल पार्टिकल था वो लक्ष्य नाभिक से एक या एक से अधिक न्यूक्लियॉन अपने साथ ग्रहण करके बाहरी नाभिक बनाता है। तो इस प्रकार की अभिक्रियाओं को अंशग्रहण अभिक्रिया कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए बात करें तो 27 कोबाल्ट 59 पर यदि ड्यूटेरियम की रिएक्शन करवाई जाती है तो ये ड्यूटेरियम है, एक ड्यूटेरियम का और अंश ग्रहण करके अल्फा पार्टिकल बनाता है और यहाँ पर 26 आयरन 56 57 में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस प्रकार की अभिक्रिया अंश ग्रहण अभिक्रिया कहलाती है। दूसरे प्रकार की अभिक्रिया है वो है अंशहरण अभिक्रिया। तो ऐसी प्रत्यक्ष अभिक्रिया में तीव्रगामी प्रक्षेपक कण लक्ष्य नाभिक से अंतःक्रिया के दौरान स्वयं के एक या अधिक न्यूक्लियनों को लक्ष्य नाभिक को दे देता है, लक्ष्य नाभिक को स्थानांतरित कर देता है। अतः अभिक्रिया अंश अभिकिरण अंशहरण अभिक्रिया कहलाती है। इसमें जो प्रक्षेपी नाभिक है वो अपना एक न्यूक्लियॉन लक्ष्य नाभिक को दे देगा और जो उत्सर्जित कण होगा वो प्रक्षेप नाभिक से हल्का होगा। जैसे उदाहरण की बात करें तो 29 कॉपर 63 है, जब ड्यूटीरियम की रिएक्शन करवाई जाती है तो 29 कॉपर 64 प्लस 1 एच वन यानी अपना एक न्यूट्रॉन वो इस रिएक्शन में लक्ष्य नाभिक को दे देता है। इस प्रकार की जो नाभिकीय अभिक्रियाएं हैं वो अंशहरण अभिक्रिया कहलाती हैं। इसी प्रकार यदि और बात और नाभिकीय अभिक्रियाओं की बात करें तो नाभिकीय विखंडन अभिक्रियाएं हैं। इस अभिक्रियाओं में कोई भारी नाभिक प्रक्षेपे का अभिग्रहण करता है और दो मध्यवर्ती हल्के नाभिकों में टूट जाता है। इस अभिक्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं और तथा इस अभिक्रिया में भारी मात्रा में ऊर्जा है वो मुक्त होती है। जैसे बानवे यूरेनियम टू थ्री फाइव तापीय न्यूट्रॉन का अभिग्रहण करता है और छप्पन barium one forty one plus thirty six krypton ninety two और थ्री न्यूट्रॉन का उत्सर्जन करता है, साथ ही साथ भारी मात्रा में ऊर्जा है वो निर्मुक्त होती है। इसी प्रकार जो और अभिक्रिया है अगली वो है नाभिकीय संलयन अभिक्रिया। इस प्रकार की अभिक्रियाओं में दो हल्के नाभिक मिलकर संलयन करके एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं तथा इस नाभिक में भी द्रव्यमान क्षति होती है और उस द्रव्यमान क्षति के तुल्य ऊर्जा है वो निर्मुक्त होती है। इस प्रकार आज हमने जो अभिक्रिया क्रियाविधि पर जो आधारित अभिक्रियाएं हैं उनके बारे में अध्ययन किया है।